Hello friends, welcome back to my channel Busy Brush. मैं हूं संगीता अवस्थी। फ्रेंड्स, न्यू ईयर से पहले कबाड़ से जुगाड़ वीडियोस की एक सीरीज़ चल रही थी जिसपे मैंने आपको बहुत सारा कबाड़ रीयूज़ करना बताया था और आप लोगों ने उन वीडियोस को काफ़ी प्यार भी दिया, जिसके लिए मैं आपकी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। तो फ्रेंड्स, काफ़ी सारे डीआईवाईज आप लोगों ने सीखे और काफ़ी सारे कबाड़ को मैंने रीयूज़ करना बताया, बट बहुत सारा कबाड़ ऐसा भी है जिसको हम नहीं रीयूज़ कर पाए थे, तो आ, मैं उसी सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करूंगी। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैंने एक क्लॉक को रीयूज़ करना बताया है। तो इसमें हम सीखेंगे कि कैसे हम एक एंटीक ओल्ड वेस्ट क्लॉक को एक ब्यूटीफुल से
शो पीस में कन्वर्ट कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कर लीजिए लाइक, क्योंकि बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें आप आज इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, लास्ट की वीडियोस में आपको अगर याद हो तो आपने देखा था कि मैंने एक क्लिप आपको दिखाई थी जिसमें मैंने बहुत सारा कबाड़ इस तरह का आपको दिखाया था, जिसमें मैंने इस ओल्ड क्लॉक को भी आपको दिखाया था। ये काफ़ी एंटीक क्लॉक थी और बीच में इसमें एक क्लॉक लगी हुई थी जिसको मैंने रिमूव कर दिया है और ये वुडन क्लॉक थी। तो क्लॉक को रिमूव करने के बाद ये फ्रेम बचा है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है ये। फ्रेंड्स, जब मेरा चैनल स्टार्ट नहीं हुआ था उससे पहले कोरोना पीरियड में मैंने बहुत सारे डीआईवाईज़ किए थे, काफ़ी सारी ब्यूटीफुल चीज़ें भी बनाई थी। तो उन्हीं में से एक ये क्लॉक भी है जो कि इनकम्प्लीट रह गई थी। तो फ्रेंड्स, इस फ्रेम पे मैं डेकोपाज आर्ट कर रही थी और वो जैसा था वैसा ही छूट गया, जो जहाँ था वैसा ही रखा रह गया, क्योंकि चैनल स्टार्ट होने के बाद वर्क भी बढ़ गया और नई नई चीज़ें क्रिएट होने लगी। तो फ्रेंड्स, I hope कि आपको इस वुडन फ्रेम की हिस्ट्री समझ में आ गई होगी। अगर कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स, इस क्लॉक की सबसे अच्छी बात यह है कि चाहे जहां आप इसे रख सकते हैं या फिर आप इसे किसी भी वॉल पे हैंग कर सकते हैं।
हैं।
तरफ देखिए, इसमें एक हुक दिया हुआ है जिससे आप इसे क्लोज भी कर सकते हैं और ओपन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस फ्रेम के इनर पार्ट को हम वाइट एक्रेलिक कलर से पेंट कर लेंगे और इसके बाद हम एक ट्री को क्रिएट करेंगे। फ्रेंड्स, ये एक रियल प्लांट है। ये कौन सा प्लांट है मुझे इसका नाम नहीं पता है, बट आर्ट एंड क्राफ्ट की शॉप्स पे इस तरह की ब्रांचेस को कलर करके वो लोग सेल करते हैं। तो मैंने इसे काफ़ी पहले, करीब आठ दस साल पहले बाय किया था और अभी भी ये वैसा ही है। और मतलब अगर हल्का फुल्का हम इसे ट्विस्ट भी करें तो भी ये टूटता नहीं है, बहुत ज़्यादा मतलब ख़राब नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, किसी ने मुझे बताया कि इस प्लांट को लटजीरा के नाम से डिनोट करते हैं और अगर आप इस प्लांट के बारे में कोई जानकारी रखते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, मैंने इसकी कई ब्रांचेस को एक साथ वायर से टाई कर दिया है और टाई करने के बाद मैंने इसे एक केचप की जो कैप होती है उसमें इंसर्ट कर दिया है। तो इस तरह हम इसे ट्री का शेप देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, कटिंग करने से इस तरह से ये ट्री के शेप में कन्वर्ट हो जाएगा। और अब हम इसके अंदर सेकंड कोट करेंगे। तो वाइट एक्रेलिक कलर से मैंने यहाँ पे सेकंड कोट कर लिया है और ये काफ़ी वाइब्रेंट वाइट लग रहा है। इसके बाद हम ऊपर की तरफ लेमन येलो कलर का यूज़ करेंगे और अच्छे से इसको भी पेंट कर लेंगे। तो देखिए काफ़ी ये ब्यूटीफुल लग रहा है और मैच भी कर रहा है। इसके बाद हम अपने ट्री को डेकोरेट करने के लिए यहाँ कुछ बीड्स का यूज़ करेंगे। आपके पास जो भी बीड्स हों आप उनका यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं गोल्डन वायर का यूज़ करूँगी और बीड्स को इंसर्ट करके और इस तरह से ट्विस्ट करके हम कुछ एम्बेलिशमेंट बना लेंगे जो कि हम ट्री पे लगाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से हम इस वायर को प्रिपेयर करेंगे। आपके पास जो भी सामान है, जो भी घर पे अवेलेबल है, बटन्स हैं, बीड्स हैं या फिर कुछ और छोटे मोटे ऐसी चीज़ें हैं जो कभी टूट जाती हैं, तो उनका यूज़ करके भी आप अपने ट्री को डेकोरेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम इसको रैप कर देंगे और ये हमारा ब्यूटीफुल ट्री रेडी हो जाएगा। इसके बाद आउटर फ्रेम को डेकोरेट करने के लिए हम फेविक्रिल क्ले से बनाएंगे कुछ रोजेस। रोजेस को बनाना काफ़ी आसान है। मैंने अपने कई सारे वीडियोस में आपको रोज़ फ्लावर्स को बनाना बताया है। तो इस तरह से घुमाते हुए हम मिड वाले पोर्शन को रेडी कर लेंगे। इसके बाद हम छोटी-छोटी पेटल्स को बनाएंगे और एक-एक पेटल को हम रोज़ के अराउंड लगाते चले जाएंगे। तो देखिए इस तरह से हमारी एक एक पेटल जुड़ती चली जाएगी और रोज़ हमारा रेडी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स एक बात और, अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो आप वहाँ पे मुझे जाके फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है संगीता अवस्थी फाइव। फ्रेंड्स जब एक एक पेटल को आप जोड़ेंगे तो हो सकता है बीच से आपका फ्लावर थोड़ा लूज हो जाए, तो बीच में आप उसको किसी भी पॉइंटेड टूल को प्रेस करते हुए इस तरह से स्ट्रेट कर दें और ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग बन जाएगा और बार-बार इसकी पेटल्स आपसे निकलेंगी नहीं। तो इस तरह से काफ़ी ईजिली आप फ्लावर्स को रेडी कर सकते हैं। यहाँ देखिए मैंने बहुत सारे रोजेस को रेडी कर लिया है।
तो फ्लावर्स के बाद अब हम लीव्स को रेडी करेंगे और इसके लिए हम यहाँ एक लीफ जैसा शेप बना लेंगे।
दोनों तरफ से पॉइंटेड होना चाहिए और प्रेस करते हुए हम लीफ का शेप देंगे इस तरह से, और किसी भी शार्प एज वाले टूल की हेल्प से हम इस तरह से इसमें शेप देंगे और लीफ का स्ट्रक्चर क्रिएट करेंगे और थोड़ा सा हम इसे एलिगेंट वे में मोड़ देंगे। तो इस तरह से हमारी लीव्स देखिए रेडी हो गई हैं, काफ़ी ब्यूटीफुल भी लग रही हैं ये। फ्रेंड्स लीव्स को बनाने के बाद बहुत ही हल्के हाथों से आप हल्का सा उसको ट्विस्ट कर दीजिए तो आपकी जो लीव्स होंगी वो काफ़ी ब्यूटीफुल दिखेंगी और एक नेचुरल लुक देंगी आपके आर्ट पीस को। तो रोजेस को स्टिक करने के लिए मैं यहाँ पे क्ले को इंसर्ट कर दूंगी बीच वाले पार्ट में। हमें कोई भी पॉइंटेड टूल ले लेना है और इस तरह से रोजेस को इंसर्ट करना है। तो फिंगर की हेल्प से प्रेस करते हुए आप इस तरह से रोजेस को यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं क्ले में। और बीच बीच में जहाँ ज़रूरत हो आप किसी भी शार्प टूल की हेल्प से उसे अच्छे से प्रेस करते हुए फिक्स कर सकते हैं इस तरह से।
फ्रेंड्स, ऊपर का जो पेंट किया हुआ रेड पार्ट है उसको मैंने मोल्ड की हेल्प से क्रिएट किया था और ये मोल्ड मेरे पास है तो इसमें लीफ जैसा कुछ शेप था जिसको मैंने ऊपर की तरफ लगाया हुआ है। ये वुडन पीस के ऊपर लगा हुआ है, तो ये वुडन पीस ऑलरेडी इसमें फिक्स था और उसके ऊपर मैंने लीव्स को लगाया है जिसको रेड कलर से पेंट किया था और ये पर्ल कलर है। तो इन सारे रोज़ेस को जिनको मैंने बनाया था इनको मैं अच्छे से आ, किसी भी टूल की हेल्प से फिक्स कर लूँगी इस पूरे आर्ट पीस में। आप चाहें तो ग्लू गन की हेल्प से भी इन फ्लावर्स को लगा सकते हैं, बट ये उतने एलिगेंट से नहीं दिखेंगे जितना कि ये क्ले में इंसर्ट होके लगेंगे। फ्रेंड्स, आप में से कितने लोग ऐसे हैं जिन लोगों ने पहले भी रोज़ फ्लावर्स को बनाया है? तो अगर आपने बनाया है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे मैं इन फ्लावर्स को कलर करने के लिए पर्ल कलर का यूज़ कर रही हूँ। काफ़ी शाइनी होते हैं ये कलर और काफ़ी ब्यूटीफुल लगते हैं। जिस तरह से पर्ल शाइन करता है उसी तरह से ये कलर भी शाइन करते हैं, तो इसी वजह से इन्हें पर्ल कलर कहते हैं। अपने किसी भी आर्ट पीस को अगर आप रॉयल लुक देना चाहते हैं तो आप पर्ल कलर का यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस वुडन फ्रेम पर पहले मैंने डेकोपाज किया था, तो उसमें होता ये है कि आप नैपकिन ले लीजिए और नैपकिन को हमें किसी भी ग्लू की हेल्प से इस पर स्टिक करना होता है। तो किसी भी सरफेस पे आप उसे स्टिक कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने वुडन फ्रेम पे किया था और ये इस तरह से इसका आप डिज़ाइन देख सकते हैं, था येलो, वाइट और ग्रीन कॉम्बिनेशन में। तो इस नैपकिन पेपर पे पहले से कुछ डिज़ाइन थी और कुछ मैंने एक्स्ट्रा ऊपर से ऐड कर दी है, तो ये अब काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। मैंने अपनी कई वीडियोस में डेकोपाज आर्ट का यूज़ किया है। फ्रेंड्स, जो ट्री हम क्रिएट कर चुके हैं उसको हम और थोड़ा डेकोरेट करेंगे। तो ये मेरे पास कुछ डेकोरेटिव आइटम्स थे जिनको मैंने बाय किया था और आपके साथ मैंने इनको शेयर भी किया था। तो इन आर्टिकल्स को भी हम इस वायर में इंसर्ट कर लेंगे और इसको हम अपने ट्री पे रैप कर देंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमारा वायर रेडी हो जाएगा और इसको हम अपने ट्री के ऊपर रैप कर देंगे। तो हमारा ट्री अब और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लगने लगा है। तो फ्रेंड्स, अब हम थोड़ा अंदर की तरफ भी डिज़ाइन करेंगे। इन रेनडियर्स का यूज़ मैं यहाँ पे कर रही हूँ और इनको हम ग्लू की हेल्प से स्टिक कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने ग्लू की हेल्प से सारे रेनडियर्स को स्टिक कर दिया है। उसके बाद में अंदर की तरफ देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह के स्टार्स को स्टिक कर दिया है और अब ये सारे डेकोरेटिव आर्टिकल्स को स्टिक करने के बाद हम इनके ऊपर कुछ ग्लिटर्स को स्प्रिंकल करेंगे और इस तरह से हमारा जो इनर पार्ट है वो काफ़ी ब्यूटीफुल और शाइनी दिखेगा।
इस तरह से हमको स्प्रिंकल कर देना है और स्प्रिंकल करने से पहले याद रखें कि नीचे ग्लू ज़रूर कर दें थोड़ा सा, ताकि ये अच्छे से स्टिक हो जाए। तो फ्रेंड्स, किसी भी तरह के ग्लिटर का आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने गोल्डन कलर का यूज़ किया है। तो ग्लिटर स्टिक करने के बाद अब हम यहाँ ग्रीन कलर का यूज़ करेंगे। ये भी पर्ल कलर है और जब अच्छे से हमारा रेड कलर ड्राई हो जाएगा उसके बाद ही हम दूसरा कलर यूज़ करेंगे, यानी ग्रीन कलर का यूज़ करेंगे। तो ये भी काफ़ी शाइनी दिख रहा है और अब हमारा इनर पार्ट भी ड्राई हो चुका है क्योंकि अच्छे से ये स्टिक हो चुका है। तो फ्रेंड्स, जो रोज़ेज़ हमने कलर किए हैं इनके ऊपर भी हम थोड़ा सा ग्लिटर स्प्रिंकल कर देंगे, जिससे इनकी ब्यूटी और भी ज़्यादा एनहेंस हो जाएगी। तो देखिए काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहे हैं और कुछ भी ग्लू वगैरह आपको नहीं लगाना है। कलर इसका हल्का सा गीला रहे, बस उसी के ऊपर आपको स्प्रिंकल कर देना है। इसके बाद हम थ्री डी लाइनर से थोड़ा और डेकोरेट करेंगे इसको। इसके बाद एक पार्ट ड्राई हो जाने के बाद हम कुछ और भी डिज़ाइनिंग करेंगे। यहाँ पे वाइट फ्लावर्स को हम इस तरह से क्रिएट करेंगे। काफ़ी इजी होता है इनको बनाना। मैंने कई अपने वीडियोस में इस तरह के फ्लावर्स को बनाना बताया है आपको। तो फ्रेंड्स, इसके ऊपर हम छोटे-छोटे फ्लावर्स को क्रिएट करते हुए इसको ब्यूटीफाई करेंगे। उसके बाद मुझे थोड़ा आगे की डिज़ाइनिंग कम लग रही थी तो मैंने थोड़ा सा और इसको डेकोरेट किया है। इसके बाद हम इस पे लगाएंगे लाइट। लाइट को लगाने के लिए यहाँ पे मैं फेरी लाइट का यूज़ कर रही हूँ। ये आपको किसी भी क्राफ्ट शॉप पे मिल जाएगी और इससे हमारे आर्ट पीस की ब्यूटी और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो हम वायर को आगे की तरफ निकाल लेंगे और पीछे की तरफ हमारा ये बटन रह जाएगा। इसको हम डबल साइडेड टेप की हेल्प से यहाँ पे स्टिक कर देंगे और कभी भी हम इसको एक्टिवेट कर सकते हैं अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग।
तो फ्रेंड्स
पेंट से, थ्री डी लाइनर से, ग्लिटर से और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे आप अपने आर्ट पीस को और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल बना सकते हैं और, और भी ज़्यादा पेंट कर सकते हैं, कलरफुल बना सकते हैं। तो देखिए जो वायर हमने आगे की तरफ निकाला था उसको ट्री में रैप करते हुए और हमने इसे ट्री को यहाँ पे डबल साइडेड टेप की हेल्प से स्टिक कर दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है हमारे आर्ट पीस का final look. Friends, double sided tape का यूज़ हमें कैप के नीचे करना है जिसमें हमने ट्री को इंसर्ट किया है। तो आप देख सकते हैं मैंने नीचे की तरफ डबल साइडेड टेप लगाया हुआ है। फ्रेंड्स, अगर आप भी इस तरह का आर्ट पीस क्रिएट करना चाहते हैं और आपके पास इस तरह का वुडन फ्रेम नहीं है तो आप किसी भी कार्डबोर्ड बॉक्स या फिर मोबाइल बॉक्स जो कि मोबाइल के साथ फ्री मिलता है उसमें इस तरह के आर्ट पीस को क्रिएट कर सकते हैं। इसको मैंने अपनी स्टडी टेबल पर स्टाइल किया है और फेक दियों का यूज़ किया है। पीछे की तरफ मैंने बैकग्राउंड में भी एक वॉल क्लॉक का यूज़ किया है जिसको मैंने बहुत पहले बनाया था और इसका वीडियो भी मैंने शेयर किया था आपको, बट उस क्लॉक की मशीन कुछ ख़राब हो गई जिसकी वजह से मुझे उसे निकालना पड़ा। बट फ्रेम को यानी कार्डबोर्ड को मैंने कैसे बनाया था ये आप उस वीडियो में देख सकते हैं। ये काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है बैकग्राउंड की फॉर्म में। फ्रेंड्स, ऐसी मैं कोई चीज़ क्रिएट नहीं करती या बहुत कम ही करती हूँ जिनको आप एक ही बार यूज़ कर सकते हैं। मैं चीज़ों को मल्टीपल तरीके से और कई बार यूज़ करती हूँ और कई तरह से यूज़ करती हूँ। तो ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने क्लॉक बनाई है तो उसको क्लॉक की तरह ही यूज़ करें, और क्लॉक नहीं है तो हमने देखिए यहाँ पे कैसे इसे बैकग्राउंड में यूज़ किया है। ये काफ़ी ब्यूटीफुल भी लग रहा है और इस तरह से आप भी यूज़ कर सकते हैं।
किसी फेस्टिव ओकेजन के लिए भी इसको यूज़ किया जा सकता है।
फ्रेंड्स, आई होप कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ इसको ज़रूर शेयर करें। अगर वीडियो में आपको एक बात भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल बटन को प्रेस करते हुए ऑल पर क्लिक कर लें ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
Thanks for watching friends, bye, take care, love you all.